बट वो समझ में आ गया कि यहाँ यहाँ कुछ कर सकते हैं। तो वहाँ पे फिर मैंने थोड़ा बहुत trading करना शुरू किया। trading शुरू किया, इनिशियली काफ़ी सारा प्रॉफिट हुआ, हज़ार दो दो हज़ार रुपये लगाता था, सामने दो तीन हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाता था। मुझे लगा यार ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है। मेरे ब्रोकर ने मुझे कॉल किया कि Vivek ये क्या कर दिया तुमने, और मुझे कोई भनक नहीं थी क्या हो गया। और जितना भी मेरा एक साल का जो Savings था, कैपिटल था, वो पूरा एक झटके में वाइप ऑफ हो गया। मुझे ये समझ में आ गया जो मेरा लॉस हुआ था उससे कि आप रिस्क इतना ही लो जितना आप।
This video is made for educational purposes only and are not meant for financial advice. Viewers are recommended to consult registered financial and investment advisors before making any investment. We disclaim all liability for any loss or damage as a result of any investment that you may consider. We do not promote any finance or investment related courses or products through this channel.
तो मैं एक अजीब सा हादसा आपसे शेयर कर रहा हूँ। ये था अक्टूबर 2008 में। मुझे एक कॉल आता है और वो कॉल में मुझे बोला जाता है कि आपने एक झटके में पूरे साल की आपकी सैलरी वाइप ऑफ कर दी है। और वो इतना बड़ा झटका था, मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं था कि ऐसा हो जाएगा। और वो समझने के लिए कि ये क्या हुआ, क्यों हुआ, हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। 1991 में मेरा पूरा फैमिली एक छोटे से टाउन में सावरकुंडला में रहता था और हमारा अच्छा बिजनेस चल रहा था। और फादर ने डिसीजन लिया कि हम वो टाउन से बिजनेस छोड़ के पूरा वहाँ का जो भी हमारा सोशल कनेक्ट था वो सब छोड़ के एक शहर जाएंगे। और रीज़न क्या था? बच्चों को अच्छे से अच्छी पढ़ाई देनी है। तो ये रीज़न की वजह से वो बिज़नेस छोड़ के जॉब करने लगे और मेरी पढ़ाई को एकदम हाई प्रायोरिटी देने लगे। और मैंने भी थोड़ा उनकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से first, second, third, fourth standard में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया और फिफ्थ स्टैंडर्ड में एक झटका लगा। उसकी वजह ये थी कि मेरे ड्राइंग्स में सिर्फ 36 मार्क्स आए थे। तो मैंने मार्कशीट मेरे पापा को दी, उसके बाजू में खड़ा रहा, थोड़ा सा कंफ्यूज, थोड़ा सा नर्वस, डिडंट नो कि क्या करना है। बहुत ही छोटा था, कुछ समझ में नहीं आ रहा था, बट उतना पता था कि ये जो चीज़ हुई है उससे मेरा फैमिली बहुत डिसअपॉइंट होगा। और पापा ने एक लाइन बोली जो अभी तक मेरे माइंड में गूंजती है। उन्होंने बोला कि बेटा ये तो कोई बात नहीं, ये लर्निंग है, जो भी मिस्टेक हुई है उससे आप सीखो और आगे बढ़ो। तो वो जो लर्निंग हुई मुझे, जो मिस्टेक से मैंने सीखा, उसका नतीजा ये हुआ कि तीन साल बाद एट्थ स्टैंडर्ड में मेरे हाईएस्ट मार्क्स थे ड्राइंग सब्जेक्ट में। मेरा जब इंजीनियरिंग का फर्स्ट ईयर था तो मैं मुझे कुछ पता नहीं था आईआईटी क्या होता है, जेईई क्या होता है। मैं जो भी नॉर्मल रीजनल कॉलेज था उसमें पढ़ रहा था।
और तब जाके मेरे फ्रेंड्स ने बोला कि यार तुमने आईआईटी का एग्ज़ाम नहीं दिया। मैंने बोला यार वो क्या होता है, वो पता ही नहीं था, क्योंकि ऐसा बैकग्राउंड नहीं था ना हमारे फैमिली में कोई इतना पढ़े लिखे थे। तो फिर तब मैंने ठान लिया कि यार आगे जो भी नेक्स्ट डेस्टिनेशन होगा उसको मैं नहीं छोड़ूंगा। मेरी इंजीनियरिंग कॉलेज में सारे लोग खुश थे क्योंकि उनको पता था कुछ ना कुछ जॉब मिल जाएगी, दस हज़ार की बीस हज़ार की लाइफ सेट हो जाएगी, अपन कंफर्ट जोन में आ जाएंगे। किसी को गवर्नमेंट जॉब चाहिए थी। बट मुझे एक पापा की और एक कहानी याद आई। मुझे कहानी ये बताई गई थी एक बेबी एलिफेंट की। एक छोटा सा एलिफेंट होता है, वो बेबी एलिफेंट आप अगर देखोगे तो उनको पैर में एक चेन से बांधा जाता है, जो मुहूर्त होता है वो चेन से, छोटी सी चेन से वो बेबी एलिफेंट को बांधता है। और होता ये है कि वो बेबी एलिफेंट जब भी मूव करना चाहते हैं उसका पैर हिल नहीं पाता, बिकॉज वो बहुत छोटा है, वो चेन बहुत ही स्ट्रांग है उसके हिसाब से। बट जब वो बड़ा हो जाता है, वो एलिफेंट एकदम जायंट एलिफेंट बन जाता है, तब वो कोई भी पहाड़ को, कोई भी स्टोन को, कोई भी पेड़ को उखाड़ सकता है। बट फिर भी उसके माइंड में वो सेल्फ बिलीफ सिस्टम है कि हाँ यार ये तो मेरा कंफर्ट जोन है, इसमें तो मैं कुछ कर ही नहीं सकता, इससे आगे बढ़ ही नहीं सकता हूँ। बट जब वो डिसाइड करता है कि चलो मैं इसको उखाड़ देता हूँ, तो वो एक झटके में उखाड़ देता है। तो हमारा माइंड भी ऐसा है। ये मेरे फादर ने मुझे स्टोरी की थी कि आप अपने सेल्फ बिलीफ सिस्टम से रुको मत कहीं भी। तब काफ़ी सारे फाइनेंशियल टाइम्स, इकोनॉमिक टाइम्स वगैरह न्यूज़पेपर में पढ़ता था। काफ़ी सारे फाइनेंशियल न्यूज़पेपर पढ़ने से मुझे stock market के बारे में पता चला कि यार ये एक ऐसा तरीका है जहाँ से आप इन्वेस्ट कर सकते हो कोई बिजनेसेस में। बट इतना ही बेसिक नॉलेज था, ऑल्दो तैयारी काफ़ी की, बट वो फोकस stock market का तैयारी नहीं था। बट वो समझ में आ गया कि यहाँ यहाँ कुछ कर सकते हैं हम। तो वहाँ पे फिर मैंने थोड़ा बहुत trading करना शुरू किया मेरे फाइनल ईयर में इंजीनियरिंग में। और जैट मेरा क्लियर नहीं हुआ, मैंने सोचा चलो बाद में एक बार ट्राई करते, अभी मेरा जॉब लगा इन्फोसिस में तो उससे स्टार्ट कर देते हैं। और वहाँ पे मेरा स्टार्टिंग सैलरी कुछ होगा फोर्टीन फिफ्टीन थाउजेंड का। trading शुरू किया, इनिशियली काफ़ी सारा प्रॉफिट हुआ। जब मैं इंजीनियरिंग में था, छोटा कैपिटल था, हज़ार दो दो हज़ार रुपये लगाता था, सामने दो तीन हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाता था। मुझे लगा यार ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है, इसमें तो नौकरी करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जब मैं अपनी सैलरी लगाने लगा तो कुछ अजीब ही हो रहा था। मेरी सैलरी एक दिन में उड़ रही थी, मेरा काफ़ी सारा लॉस होने लगा। और अक्टूबर 2008 की जो मैं बात कर रहा था पहले, उसमें ये हो गया कि मेरे ब्रोकर ने मुझे कॉल किया कि Vivek ये क्या कर दिया तुमने, और मुझे कोई भनक नहीं थी क्या हो गया। तब market crash हुआ था, मैंने कुछ ऑप्शंस बाई कर रखे थे, मुझे लगा वापस बाउंस बैक होगा, और वहाँ से और नीचे क्रैश हो गया। और जितना भी मेरा एक साल का जो Savings था, कैपिटल था, वो पूरा एक झटके में वाइप ऑफ हो गया। और फिर मैंने सोचा कि यार इसको क्या करे, अब ये कंटिन्यू करे कि छोड़ दे।
और बाकी सारी काफ़ी परेशानी होती थी, मैं खाना ठीक से नहीं खा पा रहा था, मैं लोगों से गुस्से में बात कर रहा था क्योंकि लॉस हो रहा है मेरा trading में। फिर मैंने सोचा कि चलो यार, लोग बोल रहे हैं investing अच्छा होता है तो investing ट्राई कर लेते हैं। दो साल investing में लगाए, जो भी हाई फ्लाइंग शेयर्स थे, सुजलॉन, कारितुरी ग्लोबल, ऑप्टो सर्किट, ये सब डिफरेंट डिफरेंट शेयर्स लिए। मुझे लगा यार ये तो अभी इसमें तो चलना चाहिए, कुछ पैसा बनना चाहिए। वापस two years fast forward, I lost some sixty seventy percent of my capital. और तब लगा कि यार मैं क्या गलत कर रहा हूँ यार, trading में भी पैसे नहीं बन रहे, पहले बन रहे थे, अभी ज़्यादा कैपिटल डाल रहा हूँ तो नहीं बन रहे, investing किया उसमें भी नहीं बन रहे, तो गलती कहाँ पे हो रही है। तब एक और टर्निंग पॉइंट आया, मैंने डिसाइड किया कि यार अभी इसको सही से सीखना पड़ेगा और मुझे MBA करना ही था और साथ साथ में मैं MBA एग्ज़ाम्स दे रहा था और मेरा नारसिंह मुंजी में capital markets में क्रैक हो गया। तो मैंने सोचा ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिससे मैं मार्केट को सीख सकता हूँ, क्योंकि वो लर्निंग माइंडसेट पहले से इम्बाइब हो चुका था। फिर मैंने वापस पापा से डिस्कशन किया कि यार मुझे ये करना तो है, मैं क्या करूँ। पापा ने बोला अगर सही में करना है तो आप अपनी जो भी मीडियोकर जो भी आप जॉब कर रहे हो या जो भी कंफर्ट जोन है उसके बारे में मत सोचो। वापस वो मुझे एलिफेंट की स्टोरी याद आई कि चलो यार कंफर्ट तो जा रहा है, सैलरी जा रही है, लोन भी लेना पड़ सकता है। इनफैक्ट मैंने 20 लाख का कुछ लोन लिया था, वो इजी नहीं था मेरे लिए डिसीजन, क्योंकि एक तो मेरा इंटरेस्ट मुझे भरना है फैमिली को, प्लस दो साल मुझे सपोर्ट करना है बिना इनकम के। बट फिर भी वो टफ डिसीजन लिया एंड हाइंडसाइट में प्रॉब्ली वो सबसे बेस्ट डिसीजन था मेरे लाइफ का, जिसमें जो मैंने इन्वेस्ट किया था उसका मुझे सौ गुना शायद ज़्यादा मिला। वो दो साल में वो दो साल में इतना सीखा मैंने, इतना ट्रांसफॉर्मेशन हुआ मेरी stock market investing journey में। मेरे पास गुरुज थे जो fundamental analysis में खुद वैल्यू investing प्रैक्टिस करते थे, मेरे पास टीचर्स थे जो technical analysis फुल टाइम करते थे, मेरे पास टीचर्स थे जो सेबी लॉज खुद प्रैक्टिस करते थे। तो एकदम प्रैक्टिकल मुझे नॉलेज मिला और मैंने उसको पूरे दो हाथों से जितना भी ले सकूँ उतना ले लिया। उसके बाद मुझे जो जॉब चाहिए थी इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की वो मिली। और आपको पता होगा अगर MBA करके निकलते हैं, अच्छी हाई पेइंग जॉब है, सब एकदम मस्ती करते हैं, पार्टी करते हैं, वीकेंड्स पे घूमते हैं। वहाँ भी एक मेरा टर्निंग पॉइंट आया 2009 में, जब मैं एक ट्रेन में बैठा था तब मैंने एक किताब पढ़ी, रिच डैड पुअर डैड। उसमें मैंने कैश फ्लो क्वाड्रेंट समझा कि आप कैसे इन्वेस्ट करते हो और पैसा आपके लिए पैसा बनाता है। और फिर मैंने दो साल MBA में भी ये सब पढ़ा था कि ये क्या सब चेंजेस हुए हैं।
तो उसके बाद मैंने सोचा कि यार मुझे मेरे सैलरी का मैक्सिमम हिस्सा सेव करना है और उसको इन्वेस्ट करना है। और ये दो साल जब हुए तो काफ़ी सारे लोग को लगता है कि यार investing में फंडामेंटल ज़रूरी है, किसी को लगता है trading में टेक्निकल ज़रूरी है। तब मैंने सीखा कि ये दोनों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मुझे ये भी समझ में आया कि 2008 में मैं क्या गलती कर रहा था। तब मैं ये कर रहा था कि कोई न्यूज़ आया कि भाई हाँ अदानी का ये नया केपेक्स आ रहा है, पोर्ट आ रहा है, तो खरीद लिया शेयर। टाटा स्टील का कुछ नया न्यूज़ आया तो मैंने खरीद लिया, इसका कुछ खराब हुआ तो सेल कर दिया। बट वो जब न्यूज़ आती थी वो तो बहुत लेट आती थी, और जैसे मैं खरीदता था वो शेयर नीचे जाता था। क्यों जाता था? Because मेरे से पहले पूरी दुनिया को पता था, उस उन लोगों ने पहले से खरीद के रखा था। जब मैं खरीदने जा रहा था तब तो वो प्रॉफिट बुक कर रहे थे। और ये चीज़ मुझे MBA में जब मैं technical analysis स्टडी कर रहा था तब समझ में आई कि यार जब न्यूज़ आता है वो तो लास्ट चीज़ है, पहले प्रमोटर को पता होता है, उसके एम्प्लॉयज़ को पता होता है, डिस्ट्रीब्यूटर्स को पता होता है, उसके रिलेटिव्स को पता होता है। जब तक न्यूज़ में आता है तो मैं तो लास्ट वाला बंदा था यार, इसीलिए तो लॉस कर रहा था। तो तब मुझे समझ में आया कि technical analysis भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। और ये जो इंफॉर्मेशन होती है बाकी सब लोग के पास, वो डिमांड और सप्लाई के चेंजेस से पता चलती है चार्ट्स पे, technical analysis पे। तो ऐसा नहीं है कि technical analysis सिर्फ ट्रेडर्स ही यूज कर सकते हैं, आप लॉन्ग टर्म के लिए भी यूज कर सकते हो, क्योंकि इसमें demand-supply का चेंजेस है। और फंडामेंटल्स जो है वो आपको business model समझाते हैं कि ये कोई किराना की दुकान है या होटल है या कोई सही में सही अच्छा बिजनेस है या खराब बिजनेस है। अगर आपको पता नहीं है कि आप कौन से बिजनेस में इन्वेस्ट कर सकते हैं तो आप इन्वेस्ट कर ही क्यों रहे हैं? तो उस हिसाब से मैंने ये दोनों चीज़ें ब्लेंड करना शुरू किया। तो जो मेरी एंट्री होती है अब, इसको मैं techno-funda investing system बोलता हूँ, और ये मैंने काफ़ी सारे मेरे प्रोफेसर्स और सबके साथ डिस्कस करके फाइन ट्यून अभी तक कर रहा हूँ। ये जर्नी है, ये कभी ख़त्म नहीं होती है। बट स्टार्टिंग पॉइंट मेरा होता है price volume action, technical analysis, demand supply की क्या चेंज हो रहा है, कहाँ पे लोग खरीद रहे हैं, और फिर देखो कि क्यों खरीद रहे हैं। काफ़ी बार आपको न्यूज़ पता नहीं चलेगा, बट जब आप एक एंट्री पोजीशन लोगे, उसके साथ फंडामेंटल्स ब्लेंड करोगे और समझना शुरू करोगे तो डॉट्स कनेक्ट हो जाते हैं। और इसीलिए ये सिस्टम मैं यूज़ करता गया, कंसिस्टेंटली इम्प्रोवाइज करता गया। इनफैक्ट एक जो शेयर मैंने लिया था 2010 में मेरे प्रोफेसर के साथ डिस्कस करके, उसका नाम है विनती ऑर्गेनिक्स। तब वो था पचास रुपये का, जब मैंने MBA ख़त्म किया तब दो सौ रुपये का था, अभी वो स्प्लिट होके दो हज़ार रुपये हो गया है। एक शेयर जो पचास हज़ार रुपये में आपने लिया है वो पचास हज़ार से पच्चीस लाख भी हो सकता है। ये होता है पावर ऑफ कंपाउंडिंग, ये होता है पावर ऑफ investing.
और ये सारी चीज़ें धीरे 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 कनेक्ट हुई और फिर ईयर आफ्टर ईयर काफ़ी सक्सेस हुए, काफ़ी mistakes भी हुई। ऐसा नहीं है mistakes नहीं हुई, काफ़ी सारी मिस्टेक तब भी हुई, बट फिर मुझे ये समझ में आ गया जो मेरा लॉस हुआ था उससे कि आप रिस्क इतना ही लो जितना आप ले सकते हो, आपको पूरी सैलरी दाव पे लगाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छा वीडियो है रमेश दामानी का जो ये मैजिक के बारे में बोलते हैं, इसको बोलते हैं पावर ऑफ कंपाउंडिंग। उसमें ये बोला जाता है कि अगर आप 25% से ग्रो कर रहे हो अपना कैपिटल, तो हर तीन साल में वो कैपिटल डबल हो जाता है। तो सपोज मेरा सैलरी 10 लाख रुपए था जब मैंने स्टार्ट किया, उसमें से अगर मैं 8 लाख बचा पाता हूँ या 6 लाख या 5 लाख भी बचा पाता हूँ, अगर ये तीन साल मैंने कंटिन्यू किया तो 5 लाख का 10 लाख हो जाएगा। दूसरे ईयर का जो 5 लाख है वो उसके साथ नेक्स्ट साल में 10 लाख हो जाएगा। तो आप सोचो कि ये कैसे आपका कैपिटल ग्रो कर सकता है अगर आप investing करते हो सही तरीके से। 2014 में मैंने दो साल जॉब किया, उसके बाद एक और टर्निंग पॉइंट आया, एक और बड़ा डिसीजन था जहां पे मुझे वापस कॉल लेना पड़ा। तो मैं हैदराबाद में काम कर रहा था इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में, अच्छा जॉब था, एकदम कंफर्ट था। मुझे ऑफर आया एचएसबीसी से, और वहाँ पे काफ़ी टायरिंग, काफ़ी हेक्टिक जॉब, और काफ़ी बार मुझे लंदन भी जाना पड़ता था साल में तीन चार महीने, बट सैलरी अच्छा मिल रहा था। तो मैंने सोचा यार ये मुश्किल तो है, बट वापस वो बेबी एलिफेंट मुझे याद आया कि यार कंफर्ट जोन से बाहर जाना है, क्योंकि अगर ज़्यादा सैलरी कमाएंगे, ज़्यादा सेविंग करेंगे तो ज़्यादा कंपाउंडिंग होगी। तो वो डिसीजन भी एक बहुत ही गेम चेंजर डिसीजन था, जिससे ना सिर्फ मुझे एक एक्सपोजर मिला इंटरनेशनल मार्केट का, बट मेरा Savings भी कंपाउंड होते गया और वो investing में लगता गया। और उसकी वजह से 2018 में मैं एक ऐसे स्टेज पे पहुंच गया जिससे मेरा जो भी डे टू डे का खर्चा था, जो हर रोज़ का जो मेरा डेली एक्सपेंस था, वो कवर होने लगा पैसिव इनकम से। पैसिव इनकम सात सोर्सेज से अभी आ रही है मेरी। रेंट इनकम समझ लो, interest income, dividend, capital gains, अभी बुक भी लिख दी उसकी भी रॉयल्टी आती है। तो ऐसे आप धीरे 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 जो भी स्मॉल स्मॉल डिसीजंस लेते हैं लाइफ में, वो कंपाउंड होते जाते हैं। मैं काफ़ी सारे लोग को हेल्प भी करता हूँ, फाइनेंशियल लिटरेसी भी स्प्रेड करता हूँ। मेरा खुद का यूट्यूब चैनल भी है, आप जा सकते हैं, Vivek Mashrani सर्च करेंगे तो आपको काफ़ी सारे लर्निंग वीडियोस मिल जाते हैं। रिसेंटली मैंने एक बुक भी लॉन्च किया जिसका नाम है यू कैन कंपाउंड। ये पूरे जो जर्नी है उसमें काफ़ी क्रिटिकल लेसन्स जो मुझे मिले वो मुझे एक समरी में आपसे शेयर करने हैं। पहली चीज़, आपको हमेशा लर्निंग करती रहनी चाहिए। अगर आप सीखोगे नहीं, उसको इम्प्लीमेंट नहीं करोगे तो लाइफ में कुछ चेंज नहीं होता है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो माइंडसेट है।
आपको अब अगर ऐसा लगा कि मैं अराइव हो गया हूँ, मैं जो सब कुछ आता है मुझ मेरे पास सब कुछ है, आप कभी ग्रो नहीं कर पाओगे। आपको अपनी खुद की सेल्फ बिलीफ सिस्टम, आपको अपना खुद का कंफर्ट जोन ब्रेक करना होगा फ्रॉम टाइम टू टाइम। और तीसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एक्शंस। कर्मा करते रहना पड़ता है। अर्जुन ने जब युद्ध छेड़ा था तब कृष्ण ने भी वही बोला था, राइट? कर्मण्येवाधिकारस्ते, आपको कर्म तो करते ही रहना पड़ता है। अगर कर्म नहीं करोगे तो आप ग्रो कैसे करोगे लाइफ में। और चौथी चीज जो मुझे रिफ्लेक्ट जब मैं करता हूँ तब समझ में आई कि मेरे लाइफ में काफ़ी सारे लोग ने ये पूरी जर्नी में मुझे हेल्प किया, काफ़ी सारे लोगों ने अलग-अलग तरीकों से सपोर्ट किया। तो जब आप कोई भी ऐसी मुकाम पे पहुंच जाते हो जहां पे आप किसी और को किसी भी चीज़ से हेल्प कर सकते हो, आपका ये कर्तव्य बनता है कि आप सोसाइटी को हेल्प करें। और पांचवी चीज़ कोलैबोरेशन की, आप एक दूसरे से भी सीख सकते हैं, आपके जो सराउंडिंग इन्वेस्टर्स हैं उनसे सीखिए। आजकल तो इतना पावरफुल ज़माना है टेक्नोलॉजी का, जैसे josh talks है अभी, उससे भी आप सीख सकते हो, उससे भी आप कोलैबोरेशन कर सकते हो, राइट? तो अगर ये जज्बा आप बनाए रखेंगे तो I am sure कि आप भी कंपाउंड कर पाएंगे, जैसे मैं कर पाया हूँ, जैसे मैं फुल टाइम इन्वेस्टर बन चुका हूँ अभी, और मैंने जैसे फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करी हुई है, ऐसे आप भी कर सकते हैं।